हेलो फ्रेंड्स, तोड़े, विल स्टार्ट इवल्यूशन, जैसे मैंने आपको बोला था कि हम इवल्यूशन स्टार्ट करेंगे, तो इवल्यूशन ये एक छोटा वर्ड नहीं है, ये बहुत बड़ा वर्ड है, क्योंकि जब हम इवल्यूशन देखते हैं, तो हम सिफ ऐसे एकने के पहले हम ऐसे थे, फिर हमें थोड़ते चेंजिस आए और बाल में हम ऐसे हो गए, ये सिफ एवल्यूशन ही है, इवल्यूशन स्टार्ट फ्रॉम् इर्थ, अधर ओरीजिन आफ गैलेक्सी, जो गैलेक्सी बन रही है, वहां से शुरू करके, जब लाइफ वास अभी जो ecosystem है, अभी जो environment है, अभी जो organism है, वह सब कैसे आए, उसमें क्या-क्या difference आए, उसमें क्या-क्या नया characters develop हुए है, वह सब evolution है So, we can observe the diversity of life around us, हम देख लिए कितनी सारी varieties है, कितने सारे लोग है, कितने सारे different animals है, like हम देखते हैं कि बर्ड है, तो, बर्ड में कितनी बर्ड होगी है, आप कोयल को देख लीजिए, क्रो देख लीजिए, क्रो देख लीजिए, आप काइट को देख लीजिए, तो आप हमको काफी variटी मिल दिये, बर्ड में, likewise सबसे ज़्यदा variety मिल दिये हैं को इंसेक में, आप हम भी इंसेक देखें, तो उसमें भी काफी variटी ERIC है, इंसेक तो काफी डिफ्रेंन टाइक आते है, कोई wings है, कोई इसमें wings है, केसी में wings नहीं है, तो इंसेक में, प्लांट में, बर्ड प्लांट में भी काफी वराइटी में है आपने देख्खे है कि लिव काशएप डिफेंट होता है वह सीड होता है उसका वह शेप एंड साइज और फ्लावर वराइटी जंड So Many Varieties and So Many Diversity are there in Our Earth ये सब कहहां से है, टो पहला कwayशन हमको आता है कि ये सब कहां से आते है, ये vä Experiment can estoy, ये टायमसी कहां से आई होगी तो हम ये सब अगर सुचने पेंट है तो हमस्टार कहां से करें कि ये Evolution का मतलब काया है अभी जो यहां पे है, वो कहां से आया है अभी जो यहाँ पर है वो कहां से आया है कि यह जो characters अभी चमको और्गिनिसम में दिखते हैं वो characters कहां से develop होए कैसे develop होए वो हमको मालूम नहीं है तो वो हम लिखते हैं कि यह life यह जो life है जो different organism है वो कहां से start हो है life का origin कहां से होगा यह सब evolution है तो सिर्फ evolution को हम ऐसे नहीं देखते ही कौन से character change है लेकिन evolution को हम साथ में चोड़ते हैं ecology के कि जो environmental changes है वो individual पर कैसे effect हुआ है और उसमें कौन से changes है दूसरा हम genetically changes देखेंगे कि जो animal और individual और organism है है उसकी जीन में कैसे change आया according to environment के उसकी वजह से उसे अपनी characters को change करना पड़ा अपने उलिये को change करना पड़ा अपनी external morphology है अपनी विजोलोजी है वो सब change करने पड़ी according to environment वो सब हम देखते हैं तो वो evolution हो जाता है कि we start from the species when the first species जो बनती थी बने होगी वहां से लेकि यहां तब जब हम fully developed animal है fully intelligent brother animal है तो वह हम यहां तो कैसे पहुचए अगर हम वह देखने जाए तो हम start करते हैं from the beginning कि galaxy कहां से बनी तो आपको पता हिए कि space में काफी theories है physics में काफी theories है कि galaxy कैसे बनी लेकिन एक बहुत ही famous theory है अगर आपको पता है कि big bang theory कि there is only one particle और there is some particles वहां से एक बड़ा सा धमाग हुआ इसमें काफी सारी stars and planets and काफी सारे things जो है वह बनी in space तो space में काफी सारे stars and planets and etc वह सब बनी galaxies नहीं नहीं आई कर कितनी सारे galaxies बनी उसमें से हमरी Milky Way galaxy है उसमें भी काफी stars है वह सब कहां से आए तो कि वह origin हुए from the single big bang or bang थी उसके लिए काफी famous है और वह काफी considered भी जादिये कि वह एक बड़ा सा धमाग हुआ और वह बड़े से धमागे में से काफी सारे planets और वह से बने उसमें हमारा एक planet है Earth वह वहां से originate हुआ अर्थ originate हुआ है from the sun वह भी आपको पताए कि sun है जो गुमारा उसमें से धमाग हुआ और उसमें से क्रावन गुम दिये वह समुन को पता है तो यह origin कहां से हुआ तो हम अभी के टाइम से गिने तो 200 billion years ago फिर से बुलना हूँ 200 billion years ago के 200 billion years पहले जो Big Bang हुआ था वह गैलेक्सी बनी थी देन सन बना और सन में फिर से ब्लास्ट हुआ और अर्थ बनी तो जब अर्थ बनी अभी हम अभी कोई लाइफ की तो बात ही नहीं कर रहे हैं अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं just we discuss about the origin of earth उसमें बाद में individual video ar Georgia कैसे आये वो बाद में निकिन अब भी इस इर्थ बनी हैं तो और एर्थ बनने के बाद मेंसे क्या होता हैं जब अर्थ बनी तो अब सब को पता है कि वह गर्भू सा दोला जिसमें आग थी औरल दोलता ओफ data हो सिर्थ में तो जब बनी तो उसमें तो कभी कभी ब्लास्क होते रहते हैं और उसकी सरफेसे से लिए गर्म है तो जब अर्थ बनी तो उसमें भी ऐसा ही था कि उसमें हाइड्रोजन था हेलियम था और वह आग का गोला था वह एक बहुती गरम आग का गोला था जैसे जैसे वह संसंदूर गुआ उसकी एक ग्रेविटेशनल फोर्स की वज़े से वह अर्थ पुरी गुमती है अपने सर्फिस पे भी खुमती है और अर्वन भी खुमती है तो यह जो अर्थ है यह जो गरम आग का गोला है अभी अर्थ नहीं है तो वह दूरी दूरी फ्रीज़ गोला उसमें थोड़ी ठंग हुई क्यों कि आखा जो बोला था उसमें से काफी वेपर काफी ग्यास निकलती थी उसमें चार्बन डियोकसईड अभी आ चुका है अभी उसमें काफी सारे गैसे वह आया गये लेकिन ये जो जैसे जैसे वेपर गती जाएगी आग से वह एपर उपर जाके ठंडी पड़ेगी और थंडी पड़ने से वहाँ बादल बनेगे और बादल बनने के बाद बारिश होगी जैसे जैसे बारिश होगी वड़े से जो surface , नाते ही आते हिका। नाज को पानी तक का साव में पानी आता ही जाएगा, ऐसे पुत्वी का जो है वो फृजीग हो आया दर आदर हमें को बहलता है कि पुत्वी थंडी पड़ रही है दीरे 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 और आख का गला ermू दीरे दीरे अब फ्रोजन हो रहा है और इस पुत्वी का निर्मार हो रहा है तो जैसे जैसे अर्थ बरती जा रही है उसमें पानी जमा होता जा रहा है और सबसे पहले कोई चीज बनी है अर्थ पे तो हो है वाटर, बना है सबसे पहले, क्योंकि बारिश हो रही है, वाटर जमा हो रहा है, यानि ओशन बन रहा है अभी, अर्थ पे जो काफिक गड़े हो कि उसमें पानी बढ़ रहा है और वो पूरा कॉशन बन चुका है और अर्थ पे कोई लैंड है वो से एक ही कि तुब प्रिभियसिली अभी जानते हैं कि पूरा पूरे सैवन लेकिन जब अर्थ बनी तब एक ही लैंड का वो पूरा स्प्लिक नहीं हुआ था तो उसके अराउंड पूरी अर्थ है वो उसमें ऊशन था काफी सारा पानी था तो पहले आपको पता होगा कि काफी सारे सेंटेस्टर से बोलता है कि चो ओर्गेनिम पूर्थ पर आये है जो अर्थ पर यह और्गेनिजम आये देयार कामस प्राव दी ओशन डैर था ऑ्रवीं सी तो वहां से वह जिक है लेकिन हम उससे पहले देख रहेंगे अभी तो सीर्फ है in the पार में कारपन डावकसल और पानी और कोई ठींगस पर उपर जरा उपर अ फिल और को मिरत देखिएchts जैसे जैसे sunlight, sun rays, UV वो पानी पर पड़ेगी तो पानी का स्प्रेटिंग होगा आपने 11 में देखा है कि sunlight से water का स्प्रेटिंग होता है और H2 and O2 बनता है याई hydrogen और oxygen, hydrogen and oxygen बनता है UV rays है वो water पर पड़ता है, water molecule स्प्रेट होता है और H2 and O2 बनता है अभी H2 तो single proton and single electron है, तो वो काफी light है तो वो उपर चला जाएगा, वो atmosphere में काफी देर तक रहेगा, नहीं तो बाकि बचा कौन? बाकि बचा oxygen ये जो oxygen बचता है, वो और molecules है, उसके साथ bind होता है carbon है जो उसके साथ bind होने के बाद और carbon dioxide बनाता है वो hydrogen के साथ और carbon के साथ bind होता है hydrogen जो बचा है वो carbon के साथ bind होगा और methane बनेगा यानि methane बनता है, ammonia बनता है, nitrogen जो atmosphere में होगा CO2 बनेगा, methane बनेगा, ammonia बनेगा ये सब molecules बनेगे, ये अभी micro molecules है, ये बहुत बड़े नहीं है यानि future में, with the help of these molecules, the polymerization process will occurs so, ये molecules की use करके इसका उपयोग करेंगे और इसकी मदद से macromolecules बनेंगे, like propens, like carbohydrates, lipids, etc, etc क्योंकि ammonia is necessary, is necessary, is necessary, is necessary, is necessary, is necessary तो ये सारे जो अभी बने हैं, वो सारे बने हैं, पानी से, oxygen से, carbon से, और nitrogen से तो ये सारे micro molecules हैं, वो बनते हैं, उपर से atmosphere में जैसे oxygen उपर चला जाएगा और उपर जाने के बाद वो पूरा layer बनेगा, जो ozone layer बनेता है, oxygen, तो oxygen की मदद से पृत्वी के उपर एक ozone layer भी बनता है, तो ये सारा evolution है, ये start होता है, तो ये अभी अर्थ बनी है, अभी organism कोई भी बना नहीं है, अर्थ में क्या हुआ है? अर्थ संद से अलग होई है, अर्थ संद से अलग होने के बाद पूरी आख का भूला थी, उसमें से गिरे गिरे बारिश होती है, rain fall होता है, rain fall होने के बाद वो एकदम चम जाती है, उसमें different gases होते हैं, प्रत्वी बनती हैं, अब हम बात करते हैं, कि यह पृत्वी बन चुकी है, अभी हमने, मैंने पहले को बोला कि यह molecules का यूज करके, लेकिन पहले कि जो लोग कैसे थे कि उनका कोई scientific vision नहीं था, इसलिए अलग लग लोग अभी अमीनिया में मानते हैं, अगर कोच अमतकार ह लोग किसी scientific method को, कि यह सब चमतकार है, वैसे पहले जब लाइफ प्रत्वी पर आई थी, तो उसकी काफी hypothesis थी, वो काफी interesting है, वो लोग अलग hypothesis बोलते हैं, जैसे कि अर्थ जब पहली बार बनी, तो अर्थ बनने के बार, और अर्गिनिजम और प्लांट और अनिमल्स कैसे आए बत्वी पर, तो काफी सारे ऐसे बोलते हैं कि Greek hypothesis है, काफी Greek philosophers and scientists है, वो ऐसे बोलते देखी, और जो अर्गिनिजम है वो बहर से आई, यानि स्पेस से आई, कि पहले स्पेस में ऐसे कोई जो कोई चीजा आ रही है, और स्पेस से चीज आने के बाद वो यहां explore हुई और यहां काफी सारे organism बन चुके हैं, तो we are, हम from the space, we are aliens, जैसे इन के hypothesis पी कि we are aliens, हम बहाँ से हैं, हम पृत्वी के नहीं हैं, और यहां बने बने हैं, तो यह का hypothesis हैं, यह अभी सक्तिय नहीं हैं, यह का hypothesis हैं, बाकी काफी सारे hypothesis हैं, एक hypothesis हैं, कि हम बने हैं, dead organic matter से, sorry, decaying matter, यहीं मौड जो बन चुका है, और वो decaying material है, कोई पृत्वी के layer में, तो हहां से life की origin हुई है, decaying material, यहीं मौड और, etc, straw और, etc, जो काफी है, decaying material है, जो degrade हो रहा है, उसमें से life originate हुई, यह भी एग hypothesis हैं, और, एक interesting hypothesis ऐसी है, कि पूरा, चो मौल ने ही, आपके पूप में लीगे है, पूरा जो world की जितनी भी population है, वो सिर्फ साथ दिनों पूप में लीगे है, यह भी एक hypothesis है, कि पूरा लोग जो, कोई church के अपादर है, वो उसने बोला ता, यहां मुझे यान में है, कौन थे, और पूपन चुके ऐसी अफसान भी नों, तो यह भी एक hypothesis है, एक दिकेंग मडियर की hypothesis है, एक ऐसी hypothesis है, कि यह जो पूरी world है, उसके जो organisms है, तो first organism कहां सा है होगे, तो कि जो पहले organism वर्ड में थे, उसमें से ही नहीं आ रहे हैं, यानि, organism सबसे पहले world में थे, अर्थ में थे, और महां जी नए organism स्टार्ट होए है, यह सा बोला है, पास्चर में, कि जो कोई organism है, यह जो एक single organism है, उसी में से सब ब्लास्ट होके, यानि, एक्स्प्लोर होके, कि और जो डेंड organism है, जो पहले exist करते थे, उसमें से ही हम बने हैं, तो यह भी एक ecksperiment भी किया, कि उसमें दो फ्लास्ट के लिए एक में बंद कर दिया, एक में खुला, ओर open hog था, तो जो जो लूजड फ़ Ensign तो, यहीस्ट जो फ़ंजए है उसको बन कर दिया उसको मर गई उस्पर इए तो उससमें कोई डेलॉंब्मेंट नहीं हुआ और नहीं ईयस जो इस्ट उ सपल अपन थी, जिसका जिस जो एर उसके साथ तो वह जो फ्लस्क थे उसमें से पूरा एक्स्प्रोर हुआ और वह फ्लस्क में से ड़ेड और जो जाए थी उसमें से नहीं बन जाए नहीं इस भारेज हुई ऐसी एक और इस से उसमें एक्स्परिमेंटली प्रूफ दी थी तो यह काफी अब तक हमको रिलेबल लगता है कि जो प्रीविएस एक्जिस्टेंस एनिमल थे उसी में से अभी जो एनिमल है सर्वाइब कर रहा है वहां वो आया होंगे यह एक आपोथिस है तो यह भी हम बोल सकते है कि काफी अब तक सह है कि जो organism से पहले वर्ल में थे फिर वहां से यहां आये है तो यह समकर आखी हमको ऐसा लगता है कि यह काफी अतक सही है पहले जुंद कर लेकिम काफी है और हम कैसे यकिन कर लें कि यही सही है जब तक कोई एक्स्पर्मेंट ने देता लाइक तो लूईस पास्चर पाइस्चों की तरह आपना कोई एक्सपेरिमेंट नहीं देगा तो हम यकीन नहीं करेंगे कि यह कहां सही और कैसे यह एक्सपेरिमेंट हुआ तो तब तक सब हाइपोधिसित है तो यह सब इंटरस्टिंग चीज है कि कैसे लाइक है और पर डेवलप कोई तो इसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट हुआ हाल्टरह ऑफैरमक्स वो एक्सपेरिमेंट यारड। यह आसे नहीं प्रयूमेंचन चीज के और चीज़गे को बताना झाहूंगे तो मैंने ऐसे बोला क्यों मैक्रोडों ओनेक्योल्टीन उसकी polymerization process होगी और यह polymerization process के अब बाल मेंक्रों मलेकियोस बनेंगे यह आपको में एक introduction दे रहा हूं hard and operon से पहले बाद में hard and operon की बाद करेंगे वह बाद करेंगे operin और hard and so पर लेख में यह बो दर्जन की hydrogen, helium, oxygen यह 3 पे, then carbon, 4, and nitrogen, 5, hydrogen, helium, carbon, oxygen, and nitrogen molecules यह 5 molecules में spell and micro molecules बनें जिसमें ah, methane, water, methane, dioxide and ammonia तो यह जो 4 और 5 molecules है micro molecules उसकी काफी polymerization process हुई किसकी presence में कैसे हुई वह भी बात करेंगे वह भी experiment है क्यों क्योंकि हम science के student है हम experiment के बिना मानते नहीं कि अगर आप यह चीज़ बता रहे हो तो पहले हमें वह प्रूफ करके लिखा होगी है यह चीज़ है तभी हम मानेगे और यह तो evolution है हम क्यों यकिन करें यह science है pure science है हम क्यों यकिन करें तो वह experiment कुछ हैसा था कि पानी में और atmosphere में काफी सारी physical activities होती है लाइक बादल गरजना बीचली हो रही है तो यह सारे process जो हो रही है उसकी वजह से यह molecules से कोई polymerization process होई और कोई ऐसी चीज होई कि जिसकी वजह से यह जो molecules से उसकी polymerization process होई और दीरे-दीरे carbohydrate बने, then protein बने, then lipid बने जब यह polys मर्स सारे carbohydrate, lipid, and protein यह सब बन चुके है बनने के बाद वे एक दूसरे के करीब आए और वो कुछ ऐसा arrangement हुआ कि वो सारे micro molecules, sorry, macro molecules करीब आने के बाद उसका कुछ ऐसा arrangement हुआ कि वो एक दूसरे के साथ ऐसे correlate करने लगे तो यह सब correlate कर रहे हैं तो उसको हम ऐसी कोई structure बोलेंगे जो अपने आप चलो रहा है वो structure है वो अपने हाँ चलो रहा है अब वो किसी पे भी dependent नहीं है और कुछ ऐसी proteinous part बने और ऐसे carbohydrate वाले part बने with the help of metals and etc. तो वो photosynthesis करने लगे यानी और before this kind of structures, मुस्को अभी structure रहे हैं कि वो photosynthesis से पहले वो आजो बाजो कि कोई molecule से उस पे dependent हो रहे है और खुद ही ऐसी arrangement कर रहे हैं जो अभी उसको हम cell नहीं बोल सकते हैं उसको हम procreatic cell भी नहीं बोल सकते हैं autonormously चलने लगे उसको हम चलते हैं उसमें कोई कोई किसी पे dependent है लेकिन अभी वो क्या खुद बने हैं तो ऐसे माइक प्रोटीन और लिपीड और वो सब है वो ऐसे है फुल मिल गए और उसकी इक स्पेसिफिक अरेजमेंट हुए तो यह arrangement है वो अभी एक स्पेशलाइज अरेजमेंट है जो एक दूसरे पर डिपेड़ेंट है अंदर और वो पूरा उसके अंदर और है सब्सक्राइज बढ़ा हुए अगरम सब्सक्राइज की जो सब्सक्राइज है वे पूरी प्रोटीन और से मंदर बने गए अगर हम डी ऋने को देखे तो डीन एक रगए मगाशन है नूलिक एसीलति तो वह अगुली कैसे से बना हुआ है काफी और्गेनिजम्स है जो और्गेनल्स है वो यह इन चीजों से बना हुआ है लिपेड प्रोडीन अंतार हो तो हम ऐसा अगया लगा सकते हैं कि यह एक फ्यूचर सेल होगा जो अभी बन रहा है वीरे-वीरे तो इतनी बात करते हैं लेकिन बात में हम आगे जो एक्सपरिम गुझ बाइ